अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी smoky flavourful chicken seekh pulao. बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त घर पर आसानी से बनती है। आप देख सकते हैं कितनी सुपर सॉफ्ट बनी है और इसके चावल भी कितने खिले खिले से बने हैं। तो पूरी रेसिपी बनाते हैं और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी टूटी फूटी नहीं है, लेकिन अंदर से सॉफ्ट है हाँ चिकन सीख। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सीख कबाब की पुलाव बनाते हैं। चलिए, ये है आधा किलो चिकन का कीमा। वैसे आप चाहें तो नॉर्मली कीमा ले सकते हैं चिकन का, और आधा किलो दो तीन पानी से धो के नितारने छन्नी के ऊपर साइड पर रख दीजिए। अच्छा कम्प्लीटली पानी नितर जाए उसके बाद इस्तेमाल कीजिएगा। बट मैंने कीमा नहीं लिया था, मैंने क्या किया था, थाई पोर्शन के छोटे छोटे पीस करवा लिए थे, दो तीन पानी से धो के पैट ड्राई कर लिया और उसे चॉपर में डालकर इस कदर मैंने उसका कीमा बना लिया घर के ऊपर ही। आप चाहें तो वैसा करेंगे, कीमा मंगवा लें या फिर घर में बना लें, लेकिन कम्प्लीटली ड्राई होना चाहिए कीमा, पानी वाला नहीं होना चाहिए। सबसे पहले हम मसाला बना लेते हैं। तो ये है तकरीबन एक मीडियम साइज़ की प्याज मैंने मोटा मोटा काट कर डाला है। ये है दस ग्यारह लहसुन की कली और ये है तीन हरी मिर्चियाँ, आप आपके स्वाद अनुसार चार पांच ले सकते हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक मुट्ठी कोतमीर यानी कि हरा धनिया। सारी चीज़ें धोई हुई है और अच्छे से नितारी हुई है ये चीज़ें। अब इसे चॉपर के अंदर डालकर बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। और अगर आपको ऐसा लगे कि हल्का पानी जैसा है तो हल्के हल्के हाथ से निचोड़ लीजिएगा, क्योंकि क्या है ना, ये पानी जाएगा ना इसका तो मज़ा नहीं आएगा, वो गीला गीला हो जाएगा, फिर अगेन हमारी सीख टूटने फूटने लगेगी। तो हल्का ये देखिए मैं निचोड़ लेती हूँ हल्के हल्के हाथ से और इसमें डाल देती हूँ। ये डाल दिया मैंने सारा। अब इसमें थोड़े मसाले डाल देते हैं। अब इसमें डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच नमक, एक छोटा चाय का चम्मच भरकर गरम मसाले का पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच भुना पीसा जीरा पाउडर, और यहाँ पर मैंने भून कर और पीस कर दरदरा पीसा हुआ रखा है धनिया, तीन छोटे चाय के चम्मच डाल दीजिए और एक छोटे चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तीन चार मिनट तक इसे मिक्स कीजिएगा। अब बाइंडिंग के लिए यहाँ पर मैं दो टेबलस्पून बेसन डाल देती हूँ, आप चाहें तो भून कर भी डाल सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि मेरा कीमा अच्छा ड्राई था और मैंने प्याज को भी अच्छे से निचोड़ कर डाला था, तो ज़्यादा मुझे बेसन लगा नहीं। अगर आपका थोड़ा भी गीला हो तो आप एक टेबलस्पून और डाल सकते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। एक घंटा हो गया है। अब मैं हाथों को तेल से ग्रीस कर लेती हूँ। आप चाहें तो पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने सिलिए के ऊपर यानी कि सीख के ऊपर भी थोड़ा तेल लगाया, आप चाहें पानी लगा सकते हैं। मीडियम पोर्शन लीजिए और इस तरीके से सिलिए में लगा दीजिए, फैला दीजिए और इस तरीके से हाथों के मार्क्स यानी कि निशान दे दीजिए। और इसे इसी तरीके से आप हल्के हाथ से निकालें और बना बना कर साइड पर रखते जाएं इसे। अब आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, बना बना कर प्लेट में साइड पर रखते जाएं, या फिर मैं क्या कर रही हूँ, मैंने ऐसे मीडियम पोर्शंस बना लिए जितने मुझे लेने थे। हाथों को तेल से मैंने ग्रीस किया।
मार्क्स दे दिया हमारे ये जो चिकन के इसके ऊपर, सीख के ऊपर अच्छे से निशान आ गए, दो सीख मैंने लगा ली। अब मैं क्या कर रही हूँ फ्राई पैन है उसे अच्छा गर्म कर लेती हूँ। अब तवे के ऊपर तीन चार टेबलस्पून जितना मक्खन डाल दीजिए, वो मेल्ट हो जाए तो सीख के अंदर जो हमारी चिकन के मिक्सचर पड़ा है इस तरीके से लगा दीजिए, डायरेक्टली तवे के ऊपर डाल दीजिए, हल्के हल्के हाथ से निकालें और तवे के ऊपर डालते जाएं। अब आप ये तरीका भी कर सकते हैं या फिर पहले से सीख को सीख की यानी कि लकड़ियों के अंदर डालकर उसके अच्छा शेप दे दीजिए और उसके बाद एक साइड सारे बना लीजिए और फिर इनमें डालिएगा, फ्राई कीजिएगा। अब दोनों ही वे सही है। अब इसे फास्ट आंच पर मैं पका रही हूँ। अब इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होए तक इसे फ्राई कीजिए, ज़्यादा देर फ्राई नहीं करना है, एक दो मिनट में तो दो एक साइड पे से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे, पलट दीजिए। दोनों ओर से जब डार्क स्पॉट्स आने लगे तो तब तक हमें पकाना है। नहीं कोई बात नहीं, हम अभी फ़िलहाल पूरे अंदर तक गला नहीं रहे, बस एक एक दो दो मिनट उसे एक साइड से पकाएं, दूसरी ओर से भी एक एक दो दो मिनट पकाएं और इन्हें निकाल दीजिए, सो that dark spots आ जाए ना। अच्छा, अगर आपके पास तंदूर है तो आप तंदूर के अंदर लगा लीजिए इसे। अगर आपके पास सिलिए नहीं है सीख लगाने के लिए तो कोई बात नहीं, स्ट्रॉ तो होगी, स्ट्रॉ के अंदर डाल दीजिए और उससे ये शेप दे दीजिए। या फिर नहीं है आपके पास स्ट्रॉ भी तो आप कुछ नहीं, आप सिर्फ कबाबों के शेप दे दीजिए और कबाब जैसे शेप करके डाल सकते हैं आप। मैंने दो दो तीन तीन बार उलट पलट करते गई और जब अच्छे डार्क स्पॉट्स आ गए, तकरीबन तीन चार मिनट में आ गए, तो इन्हें मैं निकाल लेती हूँ नितार कर। इसी तरीके से बाकी के सारे फ्राई कर लीजिए। अगर ज़रूरत लगे मक्खन डालने की तो मक्खन डाल दीजिएगा बेशक। और इसी तरीके से सारे फ्राई कर करके साइड पर रखते जाएं। तो एक साइड से एक दो मिनट फ्राई करें, दूसरी साइड से एक दो मिनट फ्राई करें, अच्छे डार्क स्पॉट्स आ जाए दोनों ओर से तो निकाल निकाल कर साइड पर रख दीजिए ऐसे। जिसमें पुलाव बघारने वाले हैं उसी में डायरेक्टली तेल डाल दीजिए अच्छे से और उसके अंदर यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ की, थोड़ी सी मीडियम से बड़ी थी प्याज, बारीक कटी हुई, स्लाइस करी हुई, और इसे डालकर बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई करना है जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर साइड पर रख दीजिए। तो ये बिरिस्ता है, अगर आपके पास ऑलरेडी बिरिस्ता है तो ये बनाने की ज़रूरत नहीं है, बट मेरे पास नहीं है तो मैं पहले ये बिरिस्ता बना लेती हूँ और इसे साइड पर रख दीजिए। ये कुछ गरम मसाले हैं, एक डंडी दालचीनी की, दो तेज पत्ता और ये दो बड़ी इलायची, तीन बादियान, एक जावित्री और आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च, एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा, एक छोटे चाय का चम्मच सौंफ, सात आठ हरी इलायची और ये है छोटा सा पीस जायफल का और दो ये जो मैंने आपको स्टार्ट में बताई बड़ी इलायची, ये सारे गरम मसाले हैं। ये देख लीजिए मेरी सीख बनी हुई है, बढ़िया सी दिख रही है ना। अब यही इसका तेल गरम कर लीजिए कढ़ाई का या जो भी पातर है उसका, और ये गरम मसाले डाल दीजिए, अच्छे तड़तड़ा जाए फास्ट आंच पर। तो इसमें डाल दीजिए एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर मैं इसी के साथ साथ तीन साबुत लाल मिर्चियाँ डाल देती हूँ और इसे बार बार चलाते हुए भून लीजिए अदरक लहसुन के पेस्ट को। उसी समय मैंने है ना चार पांच हरी मिर्चियों को ऐसा मोटा मोटा काट कर डाला है। आप मिर्चियाँ, हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार ले ले सकते हैं। इसे बार बार चलाते हुए भून लीजिए अदरक लहसुन के पेस्ट को। जब अदरक लहसुन का पेस्ट भुना जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आधा कप दही। नॉर्मल दही है, खट्टी भी नहीं है, मीठी भी नहीं है, रूम टेम्परेचर पे है, मैंने तो बाज़ार की ही ली है। और चूल्हा फास्ट पर ही है, इसे बार बार चलाते हुए दो तीन मिनट तक भून लीजिए। कंटिन्यूअस चलाते रहिएगा, नहीं तो कडल अप हो जाएगी। अच्छे से भूना जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ तीन कप पानी। और इसमें नमक आप आपके स्वाद अनुसार डाल दीजिए चावलों के भाग का, और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। चलिए उबाल हो रहे हैं तब तक मैं आपको बता देती हूँ। मैंने यहाँ पर सवा चार सौ ग्राम बासमती चावल लिए, दो तीन पानी से धो के मैंने साफ पानी में आधे घंटे पहले भिगाने रख दिया था। आप चाहें तो 500 ग्राम चावल ले सकते हैं, मेरे यहाँ चावल कम खाए जाते हैं और चिकन ज़्यादा खाई जाती है, इसके लिए मैंने ये प्रपोर्शन रखा है। आप इक्वल प्रपोर्शन ले सकते हैं। उबाल आ चुका है, नमक भी अच्छे से मैंने डाल दिया है चावलों के भाग का। तो अब इसे नितार कर चावलों को डाल दीजिए। मैंने यहाँ पानी किस हिसाब से डाला है पता है? मैंने पहले तो जो चवा चार सौ सवा चार सौ ग्राम चावल थे ना, उससे मैंने एक कप से माप लिया तो दो कप निकले, तो उस हिसाब से मैंने तीन कप पानी डाला। अगर आपके तीन कप के निकलते हैं चावल, अगर बनते हैं तीन कप तो आप चार कप पानी डालिएगा, समझ गए ना। अब इसमें उबाल आ जाने दीजिए, अच्छा पक जाए और ऑलमोस्ट इस तरीके से पानी सूख जाए चावलों का, तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच। और ये जो बिरिस्ता यानी कि प्याज हमने फ्राई करके साइड पर रखी है, आधी डाल दीजिए। बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। आप चाहें तो पुदीना भी डाल सकते हैं, बारीक कटा हुआ फ्रेश लीजिएगा। और अब ये जो सीख है वो सारी मैं इस कदर लगा देती हूँ, आप ऊपर डाल दीजिए। और वो जो सीख जिसमें हमने फ्राई करी थी उसका जो भी मक्खन है वो सारा इसके अंदर डाल दीजिए इस तरीके से पोंछ कर, और जो प्लेट के अंदर भी लगा हुआ हो उसको भी इस तरीके से ले लीजिए सारा। मेरी पतीली पतली है तो मैंने नीचे तवा रखा है, इसके ऊपर तवा को अच्छे से मैंने पाँच मिनट पहले गर्म कर लिया था। और अब इसका चूल्हा कर देती हूँ स्लो आंच। ये पतीली उसके ऊपर रख दी, ढक्कन ढककर वजन रख दीजिए और तकरीबन पंद्रह मिनट तक दम पर रहने दीजिए। अगर आपकी पतीली मोटी है तो आप तवा मत रखिए, डायरेक्टली दस मिनट के लिए दम पर रहने दीजिएगा। चलिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। सबसे पहले तो नीचे का तवा हटा दीजिए, चूल्हा कर दीजिए बंद। क्या बढ़िया सी लग रही है, आप देख सकते हैं। अभी भी एक स्टेप बाकी है। इसके अंदर सबसे पहले तो वाटी रख दीजिए स्टील की, गर्मा गर्म करा हुआ कोयला लाल करा हुआ रख दीजिए, इसके ऊपर घी, तेल या मक्खन डाल दीजिए क्विकली और उसी समय क्विकली ढाक दीजिए और कुछ वजन रख दीजिए और पंद्रह मिनट ऐसे ही रहने दीजिए। पंद्रह मिनट हो जाए तो इसे निकाल कर कोयले को फेंक दीजिएगा और ये बन गई हमारी बढ़िया सी मज़ेदार सी Smoky Chicken Seekh Pulao. बहुत ही बढ़िया मज़ेदार घर पर बनती है और बहुत ही डिलीशियस बनती है, ज़रूर बनाइएगा। इसी तरीके से मैंने पुलाव की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोगों के लिए सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। आपने देखा कोयले के टांडा मैंने जब निकाल दिया, उसकी स्टील की वाटी निकाल दी, उसके बाद मैंने फिर से थोड़ा सा बिरिस्ता डाल दिया है प्याज का और थोड़ा सा कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाला है। अब आप जब प्लेट में सर्विंग के लिए निकालें तब भी जो बचा हुआ हरा धनिया है बारीक कटा हुआ वो डाल दीजिए और प्याज जो बची हुई है बिरिस्ता वो भी डाल दीजिएगा। अब आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से खिले खिले से चावल हुए हैं। वो इसलिए हुए हैं क्योंकि हमने बंद करने के बाद पंद्रह मिनट इसे एज इट इज़ रहने दिया था। ये देखिए मैं एक तोड़ के दिखा देती हूँ सीख को, क्या माशाल्लाह बढ़िया सुपर सॉफ्ट हुई और इतनी डिलीशियस है और बिल्कुल भी टूटी फूटी नहीं है, अंदर से सॉफ्ट है और बाहर से एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल भी टूटी नहीं है, तो बहुत ही बेहतरीन बनती है। अच्छा, इसमें आपने स्पाइस ना ज़्यादा बढ़ाना है तो आप चावलों में भी बढ़ा दीजिए, थोड़ा सा हरी मिर्चियाँ बारीक काट कर ज़्यादा डाल दीजिएगा और आप चाहें तो ये जो सीख है इसमें भी मिर्च का मिज़ान बढ़ा सकते हैं, हरी मिर्चियाँ ज़्यादा डाल दीजिएगा। आप चाहें तो टांडा जो है कोयले का आप सीख जब बना रहे हैं उसके ऊपर भी दे सकते हैं। जब आप आटा बनाकर एक घंटे के लिए फ्रिज में रखते हैं तब निकाल कर टांडा दे दीजिएगा। आप चाहें तो चावलों पर भी टांडा, दोनों में टांडा दे सकते हैं कोयले का डूंगा। आप चाहें तो दोनों में भी स्किप कर सकते हैं, टोटली आपके ऊपर है। लेकिन अगर आप एंड में टांडा नहीं देते हो कोयले का तो आप चूल्हा बंद करने के बाद पंद्रह मिनट एज इट इज़ रहने दीजिएगा, कुछ भी मत कीजिएगा, पंद्रह मिनट सेटल होने दीजिए चावलों को, सो दैट जब आप पंद्रह मिनट के बाद खोलें तो खिले खिले से चावल बनेंगे। जब आप उसी समय खोलकर उसे चलाते हो ना तो टूट जाते हैं चावल, तो वो टूटेंगे फूटेंगे नहीं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले के वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा लिंक्स। और अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।